नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। जिन लोगों की ज़िंदगी में एक करोड़ रुपया एक्यूमुलेट कर लेते हैं ना, उनके बाद वो घर खरीदना चाहते हैं। कितना भी पैसा हो सकता है, बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख, पचास लाख, एक करोड़, कितना भी हो सकता है, घर खरीदना चाहते हैं। जब घर खरीदने की बात करते हैं ना, तो कहते हैं घर ज़मीन खरीद के बनाना है, फ्लैट नहीं लेना है, फ्लैट में रीसेल वैल्यू नहीं है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि लास्ट स्टेज में अब 20-30 साल में ऊपर जाने वाले हैं, फिर भी अब देख रहे हैं कि फ्लैट में नहीं रहना है, अच्छा है सब कुछ पर रीसेल वैल्यू नहीं है। फ्लैट का ज़िंदगी मानते हैं कि अच्छा है पर रीसेल वैल्यू नहीं है। फिर तो बात वही पैसे पे आ गया ना। मैं अपने सब्सक्राइबर जो 8000 सब्सक्राइबर हैं उनको मैं ये बोलना चाहता हूँ कि यदि तो आप शहर में रहते हैं तो शहर का ज़िंदगी अगर सच में जीना है तो अपार्टमेंट में रहिए, फ्लैट में रहिए, सोसाइटी में रहिए। गांव में रहते हैं तो बिंदास गांव का ज़िंदगी पता ही है, जैसे हम जी रहे हैं वैसे जिएंगे, अच्छा घर बना लेंगे, गांव में रहेंगे। लेकिन यदि शहर में रह रहे हैं तो अपना ज़मीन खरीद के घर नहीं बनाना है। अगर तो ऐसा कर लिए तो ज़िंदगी में दो चीज़ आएगा, शुगर और बीपी का मेडिसिन आएगा। इसके अलावा सुख शांति सुकून तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। जिन लोगों को घर में रहने के बाद सुकून चाहिए, शांति चाहिए, तो उसके लिए सोसाइटी चाहिए, लोग चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, लोग चाहिए, आसपास के दोस्त बनाने पड़ेंगे आपको। लेकिन आप यदि ज़मीन बना के घर खरीदेंगे तो आसपास कोई बात करने वाला नहीं होता है। एक सोसाइटी में अगर 20 फ्लैट है तो बर्थडे होता है तो 20 लोग डिफॉल्ट में आते हैं, मैरिज एनिवर्सरी है तो 20 लोग डिफॉल्ट में आते हैं। बाहर यदि सिंगल घर बना लिए तो आपके पास कोई आएंगे ही नहीं, एक दूसरे को जानते ही नहीं है। जिस सोसाइटी में मैं रहता हूँ उसके आसपास किला है, विला है, सब कुछ है, पर उनका ज़िंदगी और जो हम सोसाइटी में ज़िंदगी जीते हैं स्वर्ग और नरक जैसा ज़िंदगी है, इतना अंतर है। नहीं समझ में आता है, एक दो साल रेंट पे रह के देखिए, फिर समझ में आएगा कि सिंगल घर बनाने में क्या-क्या फ़ायदा है और सोसाइटी में रहने में क्या-क्या फ़ायदा है। जब ऐसा करेंगे तो पैसे के बारे में नहीं सोचना है, ये चिंदी चोर जैसा नहीं सोचना है, चिंदीगिरी नहीं करना है कि जमीन में रिसेल वैल्यू होता है, फ्लैट में रिसेल वैल्यू नहीं होता है। वो ऐसा इसलिए सोच पा रहे हैं कि आपके पास जिंदगी में पैसा ही ज्यादा नहीं है, वो कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि इस तरह का आप सोच रखते हैं। यदि शुरू से अपना पैसा आप मार्केट में इन्वेस्ट करते रहते, SIP में इन्वेस्ट करते रहते, मान लेते हैं तीस हजार रुपये पर मंथ मात्र करते, आने वाले पच्चीस साल के लिए करते, इतना जिंदगी तो होता ही है सबके पास। हमने अपना बारह तेरह साल निकाल दिया है, आगे और जिंदगी बचा हुआ है। तीस हजार रुपये पर मंथ एवरेज पच्चीस साल तक करता रहा, मात्र दस परसेंट का रिटर्न हो तो नब्बे लाख रुपया जमा होता है, चार करोड़ रुपया वैल्यू होता है। एक करोड़ से दो करोड़ का घर खरीद लीजिए, फिर भी दो करोड़ रुपया आपके पास सरप्लस बच जाएगा। जिनके जिंदगी में ये पैसा होता है ना, वो ये नहीं सोचते हैं कि जमीन में रिसेल वैल्यू है, फ्लैट में रिसेल वैल्यू नहीं है। और यदि आपका पोर्टफोलियो ग्यारह परसेंट का रिटर्न यहाँ पे दिखा दे तो पैसा बनता है चार करोड़ सतहत्तर लाख रुपया।
बारह परसेंट के रेट से यही पैसा बन जाता है पाँच करोड़ उनहत्तर लाख रुपया। तो आप अपने ज़िंदगी का पैसा अगर मार्केट में इन्वेस्ट करते रहेंगे, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते रहेंगे, तो आपका सोच इंटायरली डिफरेंट हो जाएगा। जो सैकड़ों हजारों लोग सोचते हैं उनसे आप डिफरेंट हो जाएंगे, क्योंकि ये पैसा आपके सोच को बदल देगा। आपको इसी तरह इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ और जानना है, आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आप यदि ट्राई सिटी चंडीगढ़ के आसपास रहते हैं तो हमसे Financial planning का क्लास करा सकते हैं। यदि आपको म्यूचुअल फंड में ऑनलाइन इन्वेस्ट करना है तो लिंक में जाके आप म्यूचुअल फंड का अकाउंट ओपन करने के बाद हमसे डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उन लोगों को शेयर कीजिए जो ज़मीन, प्लॉट, फ्लैट में चिंदीगिरी करते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.